कि है लो स्ट्रेंट वेल्कम तो माई चैनल प्लीज सिस्क्राइब करतें चैनल को अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आज हम पढ़ेंगे पर्मुटेशन का पार्ट टू पर्मुटेशन में कोशन पीछे कर चुके हैं इसी बेसे को किया है अभी तक यह कुछ जुमें आपको बता रहूं जैसे फॉर्मुला क्या होता है एंट पी आर होता है ठीक है ना पी फॉर्टेशन देखो जैसे कि मुझे बोला अगर मुझे बोला पांच कोई प्लेस नहीं पांच प्लेस हैं उनमें तीन पर्संस को क्या करना है अरेंज करना तो चुका हूं कैसे कोलते हैं 5 into 3 ठीक है divided by 2 से 2 कर जाएगा यहां पेंट टू 2 क्या हो जाएगा 5 फॉर्जा 23 जा 60 तो आंसर केतने होंगे 60 वेस्ट से हम लेख सकते हैं किलियर यह मैं आपको बता चुका हूं कही बार बिना फॉर्मुले के बताया था सिंपल है न तो यह क्या होगा यह एंट बना मतलब जितना है उस्सी का फैक्टोरियल रहेगा अगर हमें update 0 बिल्डे करना है और गउल ऑर यह इसमें से द्हें करना मेशना एक विंपल क्षτε करना कoisь और वेल्गा क्या हो फाइव 5 में से वही 3 था 5P 3 था तो 5 common ले लिया तो 4P और 2 में से एक common ले लेंगे 2 इसका क्या होगा same answer आए था यह कह रहा है तो देख लेते हैं इसका तो अभी निकाला था हमारा कितना आया था 5 हमारा आया था 5 divided 2 था ना 5 4 3 यही तो था तो 5 4 20 60 answer था इसका देखते हैं 5 and 2 तो 4 into 3 into 2 होगा नीचे 2 होगा 2 से 2 कर जाएगा तो 5 4 जा 5 4 जा sorry 5 4 जा 20 23 जा 16 देखो same आ रहा है तो इसका मतला भी यह होगा 5 P 3 हमें कोई भी चीज दे रहा है यह मतला N P N दे रहा है कोई पी नम्बर हमें N P R दे रहा है अगर N common ले लेते हैं तो उपर से भी एक common ले लेंगे नीचे से भी common लेंगे तो answer same यह आएगा clear है न यह हमारा same question question हो जाएगा next यह मैं N P 0 के लिए बता चोंबान होता है देखो एक question दे रहा है उस question को कर लेते हैं यह ही question है तो क्या दे रहा है F N P 4 यह क्या हमारा ratio दे रहा है N P 4 रेशू N P 5 क्लियर है न एक्वल टू 1 रेशू 2 दिया है क्या दे रहा है N P 5 रेशू N P 2 N P 5 रेशू N P 4 रेशू है N P 4 रेशू N P 5 एक्वल टू 1 रेशू 2 इसको सेम लिख लेंगे रेशू में लिखा होता तो क्या करेंगे N factorial divided by N minus 4 का factorial यही रहेगा न इसको solve कर लिया अब डिवाइड है तो यहां डिवाइड में क्या लिख दू N factorial divided by N minus 5 का factorial यह मैं बता चुक हूँ आपको नीचे रहेगा यह ऊपर चला जाएगा तो N factorial से N factorial कट गया यह ऊपर चला गया ठीक है अगर यह क्या हो जाएगा N minus 5 5 factorial divided by n minus का 4 factorial n minus का 4 factorial equal to 1 by 2 clear है यह रहेगा अब क्या होगा देखो अगर मैं इसको खोलता हूँ n minus 4 कोद क्या हो जाएगा n minus का 4 और क्या जाएगा n minus 5 factorial यही रहेगा मैं करा चुका था अगर मैंने क्या solve किया था अगर मैं क्या खरता हूँ n factorial को खोलता हूँ क्या होगा n into n minus 1 into n minus 2 तो काम होता जलता है n minus 5 factorial हो जाएगा clear तो देखो यह इससे कर जाएगा simple cross multiplication कर देगे तो क्या हो जाएगा इदार यह चला जाएगा और यह इदार आजाएगा तो n minus 4 equal to 2 4 इदार जाएगा n equal to kitna जाएगा 6 हमारा answer आजाएगा 6 answer आजाएगा हमारी m टी वेल्यू find हो जाएगा अगर r find करने को बोले जाएगा r find करने को बोले जाएगा तो क्या होगा 12 PR equal to इत्रा number देदी मतलब total number देदी हमें NPR दिया है तो कुछ नहीं देखो हम options से उठा लेंगे हमें optional objective question है हमारा mc entrance के लिए और anim set के लिए हमारा किसी भी exam के लिए competition exam है उसके लिए क्या objective question होगा option दे रखेंगे तो simply क्या करोगे option उठाओ R की जबें put कर दो 12P अगर मैं 3 रखता हूं 12 divided by क्या हो जाएगा 9 factorial यह होगा न 12 minus 3 9 हो जाएगा equal to कितना 320 अब क्या हो जाएगा इसको खोल लो 12 into कितना 11 into 10 और क्या हो जाएगा into 9 factorial अब देखो यहां 9 factorial 9 factorial से 9 factorial कट गया कितना वच्छा इसको multiply कर लो 12 11 का multiply करो इसको multiply करो इसको multiply करो इसकी बराबरा जाएगा देखते हैं 11 10 जा 110 ठीक है न इंटू 12 12 0 0 0 12 बंजा 12 का 2 12 बंजा 12 और 1 13 13 equal to 13 20 यहनि क्या इसका option क्या हो गया इसा ही है clear तो R की value हमें find हो जाएगा कितनी R equal to 3 इसी concept है अब देखो हम question करते हैं जो हमें वरवली question दिये जाते हैं मतलब जैसे कि हमें देदिया equation अब इसको कैसे arrange करेंगे उन सभी number को कैसे arrange करना है यह समय बताता हूं यह mathematics है repetition number आ रहे हैं को कैसे solve करेंगे clear मैं आपको बता देता हूं in how many way different ways एक हमें number दे रखा equation देखो equation क्यों लिया मैंने equation इसमें क्या होता है यह generally जातर questions जाता आतर आपने देखिया होंगे teachers भी नहीं questions को लेते हैं equation लेते हैं क्योंकि इनको number इसके सभी words को क्या करना है different way से arrange करें कैसे भी लिख लें तो देखो यह मैंने लिख लिख लिया है इसके सारे numbers को कैसे arrange कर सकते हैं देखो टोटल कितने एक दो तीन चार पांच है साथ टोटल 8 है तो देखो अगर मुझे form करना है तो पहली प्लेस में क्या करना है मुझे 8 वे से कर सकता हूं आठ में से कुछी भी 8 को ले सकता हूं और दूसरी चीज क्या है repetition not allowed क्या हो रहेगा repetition not allowed repeat नहीं होना चाहिए नमबर तो पहले अगर मैं 8 हो possible है पहली जिटर रखने के लिए दुबारा में मेरा क्या है एक तो fix होगे ना कोई साभी तो 7 रह जाएंगे अगली वार 6 रह जाएंगे फिर 5 रह जाएंगे फिर 4 3 2 और 1 ठीक है ना 1 2 3 4 5 6 7 8 ठीक है ना 8 is it होगे हमारे अब देखो मैंने आपको क्या बताया था factorial पढ़ाया था इसमें थोड़ा factorial concept लग जाएगा जिससे आपको easily हो मैंने क्या बताया था आपको factorial कर आई थे इसमें मैंने फाई बन से लेके 7 तक आपको learn करने के लिए बोले थे तो हमारा 5 ना होता था 벌써 6 का होता था हमारा सेवन सेवन स defense 5 0 4 874 डियर भी ना अब पना यह घया है हमारा यह मारा Prinzeयल हो यह यह इंग तक क्या रहेगा 7 सेवन क् तो कितना हो जाएगा simple आप क्या करो कि 7 factorial का हमें पता ही है 5040 into 8 8000 840 का 0 और 804 और 8540 तो यह हमारा क्या हो जाएगा simply answer आजाएगा यानि क्या होगा 5040 clear अब क्या करेंगे हम next question करते ही तो यह वाला question इसमें बस कुछ नहीं different वेशे लिखना है different तरीके होंगे हमारे 8 factorial 8 is it कोई repetition नहीं कोई number क्या नहीं कोई number common नहीं है इस वाज़िस क्या होगा 8 factorial अगर हमें क्या बोल दें next question में क्या बोल दें same equation को हमें equation के बढ़ को form करना है form मतलब arrange करना है और start किसे होना चाहिए q से q नमबर है न हमारा q से start हो तो देखो क्या है total 8 तो ही है हमारे लेकिन क्या कर दिया एक जो start है यह वाला fix कर दिया q क्या कर दिया fix कर दिया अब क्या बचा हमारा 7 7 नमबर बचाएंगे 7 प्लेस बचें तो 7 फैक्टोरिया आप नॉर्मली लिख दोगे 7 6 5 तो यह के लिख दोगे अब कुछ नहीं start क्या करना है q से क्यों कोई भी नमबर देता है q की जगा दे दिजिए टी दे दे कोई भी नमबर तो एक नमबर फिक्स होगया न इसके लिए वह नहीं तो पॉसिवल्टी रहेगी इसको start करने के लिए q1 है तो एक ही पॉसिवल्टी लेकिन यहां पर तो रहा है हमें क्या करना है equation को start करना है क्या होना चाहिए q कोई से अब क्वेशनेंट और वाविल तो आप समझते हों कि वाविल के तो पांच होते है ए आई आई ओउ यू बागी सब तो देखो क्या है इसमें एक आई आई ओउ यू होता है ना तो q 1 हो गया यू और यह भी है ती देखो एक तो होगया q 1 होगया t और एक होगया n इसमें कितने कॉंसोनेंट है तीन कॉंसोनेंट है कितने कॉंसोनेंट है तीन तो start with consonant तो देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट तो first वाले पर क्या हो जाएगा हमारी तीन है तो 3 वेज होंगे को ुद इसे भी प्रेग सक्ते हैं यहाँ पर क्या q भी लिख सकते हैं टी भी लेड सकते हैं और즉ल सकते यह जड़े होना चाहिए को बातरी तरीखे तो just to 7 प्लेज सब्साइब फिर फार्व वार में उन्हाना यानि क्या सब्साइब है कि क्या हो तो क्या होगा आंसर? 3 x 7 factorial 7 factorial का 5 0 4 0 ही है इंटो 3 कर दीजिए आंसर आ जाएगा 0 4 3 जा 12 0 और 1 5 3 जा 15 ठीक है? यह हमारा क्या जाएगा? 15,120 ठीक है? यह आ जाएगा हमारा इसका आंसर अगर क्या बोलते हैं? वो Start with Vowel अगर Vowel से Start करने को बोले तो क्या बोलोगे? अब Start with Vowel बोल दे इसी equation को Vowel से Start करने को बोल कितने इसमें? सिंपल 1,2,3,4,5 5 Vowel है? तो क्या होगा? 1st place पर Vowel से Start कर रहा है तो यहां कितने होंगे? 5 बे होंगे? बागी 7 के क्या हो जाएगे? टूटल कितने होंगे? 7 बेज हो जाएगे न? 5 तो 7 factorial यह रहा तो 5 into 7 factorial 5 into 7 factorial आप कर लोगे 7 factorial का आपको पता है 4 0 into 5 इसी है? अब इसीली इसको कर सकते हो यह फिर हमें question ऐसे दे सकता है कि Start कर रहे हैं बोल से Start कर रहे हैं बोल से और End कर रहें कॉंसोनेंट से क्या बोले? Start करें हम Start करें हैं बोल से ठीक है? और End किस से करें हम? कॉंसोनेंट से ऐसा भी तो बोल सकता है Start, Wobble, End, Consonant तो Wobbles कितने हमारे? 5 और End हमारा देखो First Digit होगी और एक कितने? Last Digit हमारे कितने हो गई? Last Digit हमारे होगी End किस से करें? Consonant तो 3 ways हो जाएंगे बागी बीच में कितने हैं? दो प्लेस कतम होगी तो 6 प्लेस बचे ना? 1, 2, 3, 4, 5 है तो 1 तो यहां fix हो गई एक जगा यहां fix हो गई clear है ना? तो simple क्या बचे? 2 चले के तो 6, 5, 4, 3, 2, 1 6 ही तो बचेगा? यहां में से कोई सा भी fix हो गया यहां पर भी एक fix हो गया तो कितना हो जाएगा? तो यह 6 factorial simple है ना? 6 factorial यानी 8 जगा थी, total 8 में से 2 minus कर देंगे 8 जगा थी, 2 एक पहली बारी एक last वाली तो कितना 6 factorial पहले 5 कॉन बवेल से? तो 5 से multiply कर दो और last में कितना 3 consonant है तो 3 से multiply कर दो आप हो जाएगा 6 factorial गावाँ पता है 120 into 3 into 5 तो कितना 15, 120 into 15 आप कर लोगे 1500, 15 तूजा 30 का 0 15 बचा 15 और 3 15 15 बचा 15 और 3 18 ठीक है ना? यह आपका अंसर आ जाएगा clear है? तो ऐसे ही question मनेंगे अगर equation का दे दिया जाएगे repetition not allowed बोलेंगे तो यह जाएगा तर मैंने सारे possibility करा दी है अब देखिए अगर कोई ऐसा question दिया जाता है जिसमें हमारा जिस word में जिसमें किसे मुझे mathematics दे दिया गया क्या दे दिया गया? mathematics कोई नमबर दिया है मन देजिए 3,4,5,6,7,8,9,10,11 तो simple क्या लिखो कि 11 factorial पहली चीज़ 11 प्लेस फेक्टोरियल fix कर लेंगे अब देखो जिसमें जितने common होते हैं जितने common होंगे उनका नीचे लिख देंगे तो देखो M दो बार है और तो नहीं है 2 factorial नीचे लिख देंगे clear अगली बार A A भी दो बार है तो दो फेक्टोरियल लिख देंगे आगे क्या common है T common है T common है तो हम क्या लिख देंगे T भी दो बार लिख देंगे आगे कुछ common है SM कोई common नहीं है तो simple हम इसको solve कर लेंगे 11 factorial divided by 2 factorial and 2 factorial and 2 factorial इसको आप solve गर लोगे जो answer आएगा आप उसको लिख दोगे clear है ना तो मतलब चाहें कुछ भी हो जैसे अगर मुझे क्या देदिया banking क्या देजिया banking clear है ना अगर मुझे banking दिया है तो इसमें क्या 2 N common है 1 2 3 4 5 6 7 factorial divided by 2 common है तो 2 लिख देंगे तो इसके लिए formula बन जाता है आपका क्या होता है N factorial total जितने भी लाइक लाइक बोल देने लाइक मतलब सेम नमबर है सेम एड़ेसे A भी है तो P का factorial into Q का factorial into R का factorial समझके तो यह हमारा यह formula भी कहलाता है N factorial divided by P factorial into Q factorial into R factorial ऐसे आप इसको solve करके answer ला सकते हो ठीक है अब नमबर लेके आई अगर जो कुछन नहीं समझना आता मुझे comment कीजिए मैं आपको कुछन solve करा हूँगा next video जो रहेगी हमारी circulation arrangement पर रहेगी कि circular में एक table के through अगर circle में हम कैसे arrangement करें ठीक है न उनको कैसे fix करना है कैसे arrange करना है उसके बाद हम combination पढ़ेंगे ठीक है इसमें circulation में दो तरह होते हैं एक तो clock wise एक anti clock wise और एक necklace necklace आपको मैं बताऊंगा अगली वीडियो को कैसे हमें necklace वीडियो को clear करना है बहुत easy concept है circular motion circular sorry circular arrangement circular permutation बोलते हैं उसे आगे करा दूँगा मैं questions ठीक है thanks for watching please subscribe परते चैनल को और आपने चैनल को subscribe नहीं किया है like करें वीडियो को और share करें thank you